Welcome to this channel myself doctor T N DEBNATH doctor of modern medicine motivational speaker and life coach आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो मेडिकल एजुकेशन इसके बारे में हम डिटेल्स बात करेंगे। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो शेयर कीजिए। बहुत सारा स्टूडेंट जो नीट यूजी एग्ज़ाम दिए हैं, मेरा चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, मेरा वीडियो हमेशा देखते थे और जो उन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, अलॉटमेंट हुआ है, एडमिशन हुआ है इसमें हम बहुत बार ये बात हमेशा करते थे कि आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन अगर मिल रहे हैं, अगर आप बहुत बार ट्राई कर चुके हैं तो आपको ले लेना आपको सही रहेगा, या फिर अगर आप चाहते हैं तो दोबारा ट्राई करना, तो ये आपने आपका रिस्क लेके आप कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन आपके पास है। तो इसमें बहुत सारा स्टूडेंट जो है, जो Jharkhand मेडिकल कॉलेज, Jharkhand का जो मेडिकल कॉलेजेस है, जो पेरिफेरल मेडिकल कॉलेजेस है, इसमें एडमिशन लिया है। तो बहुत लोगों को लगता है कि ये शायद गलत डिसीजन हो गया होगा, शायद यह सही डिसीजन नहीं था। ये सवाल बहुत सारा इस इस टाइप का आपका सवाल मन में आता होगा। तो इस वीडियो में हम इस चीज़ को क्लियर करने का प्रयास करेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, देखिए अभी जो वर्ल्ड सिचुएशन है, आप देख रहे हैं यूक्रेन में जो इंडियन स्टूडेंट है इसमें फंसा हुआ है, क्योंकि हर साल ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट वहाँ पे ऑलमोस्ट मेडिकल पढ़ाई करने के लिए वहाँ पे जाते हैं जो इंडियन स्टूडेंट होते हैं। इसमें आ, इसके लिए दो दो चीज़ का इसका हवाला दिया जाता है। एक है जो वहाँ पे जो ट्यूशन फ़ी होता है वो खर्चा बहुत कम होता है इंडिया के कंपेरेटिवली, वहाँ पे मेडिकल का पढ़ाई बहुत सस्ता होता है, इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट को पेरेंट्स लोग इंडिया में नहीं, यूक्रेन या फिर रशिया या फिर चाइना वहाँ पे भेज देते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो कॉस्ट होता है वो डेफिनेटली बहुत कम होता है इंडिया के कंपैरिजन में। दूसरा ये भी इम्पोर्टेंट रीज़न है और ये न्यूज़ में अभी कभी-कभी आ रहे हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा होते हैं जो इंडिया का जो इंडियन जो नीट यूजी होता है वो बहुत टफ होता है, जिसमें क्वालिफाई नहीं कर पाते, तो ये लोग बाहर चल जाते हैं, वहाँ बिना आपका एंट्रेंस का एडमिशन वहाँ पे आपको हो जाता है, आपको नीट यूजी का ज़रूरत नहीं है। लेकिन फ़िलहाल इसमें एक चेंज किया गया होगा या करने का प्लान है जो कि है जो जो नीट यूजी जो इंडिया का है वो आपको क्लियर करना होगा, तभी आप बाहर जाके पढ़ाई कर सकते हैं, ऐसा इंडियन गवर्नमेंट एक आ, आ, सोच रहे थे इसके बारे में बात करने का। ठीक है, तो बात यह है कि आप एक तो बाहर देश के बाहर आप जा रहे हैं पढ़ाई करने के लिए, और इस कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे आप Jharkhand का प्राइवेट नहीं, आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, अपना देश में पढ़ाई कर रहे हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपना स्टेट में ही आप पढ़ाई कर रहे हैं। ये कोई बाहर का कॉलेज नहीं है, अपना स्टेट का ही कॉलेज है। हाँ ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज है, नया कॉलेज है, इसमें कमियां बहुत सारी चीज़ रहेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। कोई भी कॉलेज शुरुआत में ही परफेक्ट नहीं होते हैं, डाउट इसमें बहुत सारी चीज़ का कमी रहता है। लेकिन बात यह है कि सबसे इम्पोर्टेंट है आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हैं, आपका पैसा नहीं लग रहा है ज़्यादा। आपका जो प्राइवेट और गवर्नमेंट का जो कंपैरिजन है वो आप खुद ही समझ सकते हैं। आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जब आप पढ़ रहे हैं, आपका ट्यूशन फ़ी ज़्यादा लगता ही नहीं है, या प्राइवेट के कंपैरिजन में कुछ है ही नहीं यहाँ पे। तो आप एक तो इंडियन और अपना स्टेट का ही गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो ये आपका गर्व होना चाहिए, आपको कोई frustration नहीं होना चाहिए। बात यह है कि देखिए, हर आदमी का अपने औकात के हिसाब से सब कुछ मिलता है। एक आदमी को इतना ही सैलरी मिलता है जितना इसका औकात है। सुनने में अच्छा नहीं लगता है, लेकिन बात ये सही है। आपका औकात जितना है आपको इतना ही मिलेगा। अगर आपका औकात पलामू या दुमका मेडिकल कॉलेज का है तो आपको दुमका पलामू मेडिकल कॉलेज ही मिला है। ऐसा नहीं है कि आपको एम्स जा सकते थे लेकिन आपको पलामू आपको लेना पड़ रहा है, ऐसा नहीं है। ये आप, ये भ्रम है, इसको छोड़ देना चाहिए। आप जहाँ पे भी हैं वहाँ पे अच्छा करने का प्रयास कीजिए, कोई बात नहीं, इसमें कोई डाउट नहीं है, चाहे वो आपका रिम्स से हो, आप सेंट्रल इंस्टीट्यूट से हो, पेरिफेरल इंस्टीट्यूट से, आपका जो डिग्री है वो डिग्री MBBS ही होने जाने वाला है। आपका डिग्री इक्विवेलेंट है, आप जहाँ पे भी जाएंगे आपका प्रायोरिटी ऑलमोस्ट सेम रहेगा। MBBS में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होता है, बहुत हाई फाई ऐसा कुछ नहीं हो जाता है। तो इसीलिए अगर आप रिम्स में पढ़ रहे हैं या फिर पेरिफेरल मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखते हैं। मायने रखते हैं आप कैसे पढ़ते हैं, आ, आप कितना सिंसियर होकर पढ़ते हैं। एक है एनवायरनमेंट जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट होता है इसमें अच्छा रहता है, आपका यहाँ पर इतना अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन ये कोई ऐसा मेजर इश्यूज नहीं है जो आप इसके लिए आप छोड़ देंगे। अगर आप ड्रॉप करना चाहते हैं, दोबारा ट्राई करना चाहते हैं, ये अलग बात है, लेकिन अगर आप उसको नहीं मिल रहा है तो आप मेडिकल में नहीं जा रहे हैं तो ये गलत बात है। तो अगर आपको कोई भी पेरिफेरल मेडिकल कॉलेज मिला है, हमको लगता है आज का सिचुएशन देखते हुए आपको frustration बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और जहाँ पे भी आप लिए हैं उसमें आप अपना बेस्ट देने का प्रयास कीजिए। आप डेफिनेटली आप अच्छा काम करेंगे और अच्छा डॉक्टर बन के निकलेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। आ, आप सोचिए अभी उन पेरेंट्स का जो जिसका बच्चा यूक्रेन में है, जिसको को बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहे हैं, इस जो रशिया यूक्रेन का जो युद्ध हो रहा है, इस माहौल में जो उनका बच्चा बाहर है उसका कितना कितना पेन होता होगा। तो आपको, आप अगर इसको इससे कंपेयर करेंगे तो आप बहुत बेहतरीन सिचुएशन में हैं। आपको frustration होने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और आगे का जो करियर है, MBBS ही काफ़ी नहीं है, MBBS के बाद जो करियर होता है वो सबसे इम्पोर्टेंट करियर होता है। वहाँ पे आप कैसे क्रैक करते हैं उसमें आपको डिपेंड करेगा आपका लाइफ किस डायरेक्शन में जाएगा। सिर्फ MBBS करके आज आप खुद को सेटिस्फाइड नहीं कर सकते हैं, दुनिया सोसाइटी को सेटिस्फाइड नहीं कर सकते, क्योंकि आप अगर प्लेन MBBS, लोग ऐसे बोलते हैं ना सिंपल MBBS है, प्लेन MBBS है, लेकिन जिसको MBBS करना है ना उनको पता रहता है MBBS करने में कितना मेहनत होता है। लेकिन लोगों के लिए आपको अभी, आप अभी भी सिंपल या प्लेन MBBS ही रहेंगे, क्योंकि लोग हमेशा ये पूछेंगे आप किस चीज़ के स्पेशलिस्ट है। अभी स्पेशलिस्ट का ज़माना है, तो आपको सोचना है आगे का। एम का आगे का एमबीबीएस आपका हो गया, आप एडमिशन ले लिए तो एमबीबीएस आप निकल जाएंगे डेफिनेटली, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बात यह कि एमबीबीएस से निकलने के बाद आप कैसे आगे बढ़ेंगे उसका प्लान कीजिए, उसका प्लान के हिसाब से आप पढ़ाई कीजिए और आगे बढ़िए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। I hope ये वीडियो जो स्टूडेंट पेरिफेरल मेडिकल कॉलेज में लिए है, जिसका मन में frustration था, इसका मन में थोड़ा सा थोड़ा सा आपका लाइट्स दिखाई देगा और आगे का जो रोशनी होगा वो आपको जो आगे का पथ होगा कैसे आपको जाना है इसमें मदद जरूर करेंगे। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.